राजकुमार साहब इंडस्ट्री में बड़बोले एक्टर के नाम से फेमस थे, जो धर्मेंद्र के सीनियर थे और दोनों के बीच 36 का आंकड़ा रहता था। राजकुमार लोगों की बेइज्जती करने से गुरेज नहीं करते थे। लोगों की बेइज्जती कर वह मुस्कुराते थे और लोग खून के आंसू रोते थे। ऐसा ही एक किस्सा तब हुआ जब धर्मेंद्र नए नए एक्टर बने और राजकुमार के साथ फिल्मी पर्दे पर साथ नजर आने वाले थे। कौन सी थी वो फिल्म और क्या था वो किस्सा, चलिए आपको बताते हैं। 1965 में एक फिल्म आई जिसका नाम था काजल। फिल्म में Dharmendra राजकुमार के साथ मीना कुमारी काम कर रही थीं। इस फिल्म की शूटिंग के पहले दिन डायरेक्टर ने धर्मेंद्र को राजकुमार से मिलवाया। राजकुमार ने धर्मेंद्र को देखा और डायरेक्टर से कहा, ऐसे पहलवान कहां से उठाकर लाते हो? ये तो ऐसा लग रहा है जैसे ये पहलवानी के मैदान से सीधे यहां पहुंचा है। डायरेक्टर साहब, इससे कुश्ती कराओगे या एक्टिंग? ये कहकर उन्होंने धर्मेंद्र को फिर देखा और जोर जोर से हंसने लग गए। राजकुमार की इस हरकत से धर्मेंद्र आग बूबला हो गए और उन्होंने आव देखा ना ताव राजकुमार का कॉलर पकड़ लिया। मामला इतना बढ़ गया कि डायरेक्टर को बीच बचाव कराना पड़ा। धर्मेंद्र की इस हरकत पर राजकुमार भी गुस्सा हो गए और वह सेट छोड़कर घर चले गए। राजकुमार का गुस्सा कितना खराब है यह सभी जानते थे, इसलिए मेकर्स घबरा गए क्योंकि इंडस्ट्री में उनका रुतबा काफी था। फिल्म को पूरी करने के लिए राजकुमार के पास मेकर्स पहुंचे तो उन्होंने मेकर्स के सामने शर्त रख दी। उन्होंने कहा, मैं वापस तभी लौटूंगा जब सरेआम धर्मेंद्र माफी मांगेगा और मैं एक भी फिल्म की सीन धर्मेंद्र के साथ शूट नहीं करूंगा। मेकर्स के पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं था। वह धर्मेंद्र के पास पहुंचे और राजकुमार की सारी बातें धर्मेंद्र के कह डाली। धर्मेंद्र पहले को माफी मांगने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन फिर मीना कुमारी ने धर्मेंद्र को समझाया, जिसके बाद धर्मेंद्र ने फिल्म के सेट पर राजकुमार से माफी मांगी। इसके बाद दोनों ने अलग अलग फिल्म को शूट कर पूरा किया। फिल्म रिलीज हुई और फिल्म ने कमाल किया। फिल्म को आईएमडीबी ने 10 में से 6.6 रेटिंग दी है। दोस्तों, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर अवश्य करें।